Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं जो कि हमारे सेकंड टर्म के एग्जाम्स में आने वाला है, जो कि हमारे cbse सैंपल पेपर में भी आया है, जिसका नाम क्या है, collateral security, और ये debenture chapter से है। नाम थोड़ा अजीब सा है गाइस, पर मतलब बहुत आसान सा है। देखो collateral security का मतलब क्या होता है, एक एग्जाम्पल के थ्रू बताती हूँ कि जैसे कभी कोई कंपनी को अगर लोन चाहिए होता है तो कंपनी लोन लेने के लिए कहाँ जाती है, बैंक के पास जाती है और बैंक उसे लोन दे देता है, राइट। लेकिन बैंक उससे हमेशा एक शर्त रखता है कि कुछ ना कुछ भाई गिरवी तो रखना पड़ेगा, यानी कि कुछ ना कुछ सिक्योरिटी हमारे पास रखो कि अगर आप लोन नहीं दे पाए तो हम पैसा कहाँ से लेंगे। तो कंपनी क्या करती है, अपना कोई भी चीज़ गिरवी रख देती है, कोई भी चीज़ बोले तो बिल्डिंग, प्लांट एंड मशीनरी या फिर कोई और कागजात, राइट। तो लेट करो कि ये एबीसी कंपनी ने अपना लोन के अगेंस्ट बिल्डिंग रख दी। क्या रख दी? बिल्डिंग रख दी गिरवी पे, जिसे मॉर्टगेज कहते हैं, एज अ सिक्योरिटी, ठीक है। इसे गाइस बोला जाता है प्रिंसिपल सिक्योरिटी या फिर इसे प्राइमरी सिक्योरिटी बोला जाता है। लेकिन अगर बैंक कहता है कि ये सिर्फ सफिशिएंट नहीं है, यानी कि बैंक की अभी नीयत नहीं भरी, बैंक कह रहा है बस ये नहीं, हमें इसके साथ साथ एक और सिक्योरिटी चाहिए कि भैया हमारा पैसा पूरा नहीं हुआ तो हम क्या करेंगे। तो ऐसे केस में कंपनी अपने कुछ डिबेंचर उस बैंक के नाम पर रख देती है कि भाई ये देखो ये रहे debentures, ठीक है, अगर हम पैसा नहीं चुका पाते तो ये डिबेंचर आपके हो जाएंगे, तो आप तो हमारे कंपनी के डिबेंचर होल्डर बन जाओगे और हमारे को अब आपको पैसा देना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये केस होता है गाइस collateral security का। तो जो डिबेंचर हम रखते हैं in addition to the principal security, यानी कि प्रिंसिपल सिक्योरिटी के साथ साथ जो हम अपने डिबेंचर रखते हैं उसको collateral security कहते हैं। So collateral security is given in addition to the primary और प्रिंसिपल सिक्योरिटी, यानी कि security given in addition to the primary और principal security is a termed as a collateral security, ठीक है। ये तो इसका मतलब हो गया। अब आपको क्वेश्चन में क्या आता है गाइस, क्वेश्चन में आता है कि इस चीज को हम अपनी बैलेंस शीट में कैसे दिखाएं कि भाई हमने ये बैंक के नाम पर अपने डिबेंचर कर रखे हैं, ठीक है, क्योंकि बैंक से हमने लोन लिया है इसलिए उसे सिक्योरिटी के तौर पर हमने अपने डिबेंचर दे रखे हैं, ये कैसे दिखाएं। तो दो तरीके होते हैं कंपनी के पास। पहला तरीका, जब कंपनी बुक्स में कोई एंट्री पास नहीं करती। दूसरा तरीका, जब कंपनी अपनी बुक्स में एंट्री पास करती है। तो हमें सिंपली गाइस एक बैलेंस शीट और एक नोट्स टू अकाउंट बनाना होता है और उसमें दिखाना होता है, और कुछ इसमें कोई तिगड़मबाजी नहीं है। और सिर्फ दो चीज़ें हैं जिसके ऊपर हमें काम करना होता है, वो क्या है, सबसे पहले हमें पता करना होता है अपने क्वेश्चन में कि हमने कितने का लोन लिया, यानी कि लोन कितने का है और डिबेंचर हम कितने के इशू कर रहे हैं। ये दो अमाउंट हमारे सामने होते हैं, ठीक है। तो अब एक एग्जाम्पल के थ्रू हम इन दोनों केसेस को बहुत आसानी तर-, आसान तरीके से समझेंगे। देखो एक कंपनी है, issue twenty thousand ten percent debenture of rupees hundred each, तो यानी कि बीस हज़ार डिबेंचर हंड्रेड ईच के हिसाब से, तो ये कितने हो गए, बीस लाख रुपए के गाइस डिबेंचर कंपनी कह रही है हम आपको दे रहे हैं As a collateral security against 15 lakh loan. Loan कितने का गाइस? 15 लाख का। तो ये दो अमाउंट आपको सबसे पहले फाइंड आउट कर लेने हैं, लोन का अमाउंट और दूसरा डिबेंचर का, ठीक है। अब पहला केस होता है जब जनरल एंट्री नहीं पास करी जाती, ठीक है, और दूसरा होता है जब जनरल एंट्री पास करी जाती है। अब जब जनरल एंट्री हम पास करेंगे ना गाइस, तो देखो क्या एंट्री होगी, बहुत आसान सी, इतनी बच्चों वाली एंट्री है ना ये कि मतलब सिक्स क्लास का बच्चा भी याद कर लेगा। Debenture suspense account to percentage debenture, यानी कि जितने परसेंट आपके डिबेंचर है, जैसे यहाँ पे क्वेश्चन में टेन परसेंट है तो हम यहाँ पे टेन लगा देंगे और हम यहाँ पर लिखेंगे अपने डिबेंचर का अमाउंट। तो डिबेंचर का अमाउंट कितना है, बीस लाख, तो हम यहाँ पे बीस लाख रुपए पूरा डाल देंगे, ठीक है, बीस लाख लिख देंगे। तो एंट्री क्या हुई गाइस, बहुत आसान सी, debenture suspense account to ten percent debenture, और आप नरेशन में लिख सकते हो कि debenture issued as a collateral security to the bank, ठीक है। अब ये आपने सिंपल एक एंट्री पास कर दी, कब, जब एंट्री पास होनी है, नहीं होनी तो नहीं करेंगे, होनी है तो आपको पता होनी चाहिए कि कौन सी होनी है, ठीक है। तो डिबेंचर सस्पेंस क्या होगा, डेबिट होगा, और उससे हम अपनी लाइबिलिटी क्रिएट कर लेते हैं टू टेन परसेंट डिबेंचर, तो एक क्रेडिट साइड अमाउंट आ जाता है टू टेन परसेंट debenture account, क्योंकि एक लाइबिलिटी बन रही है, और वो लाइबिलिटी कहाँ से बन रही है, एक सस्पेंस अकाउंट से, तो उस सस्पेंस अकाउंट को हमने डेबिट कर दिया। याद हो गई, समझ आ गया। अब बात करते हैं गाइस कि इसे बैलेंस शीट में कैसे दिखाया जाता है। तो देखो फर्स्ट तो हमें एक बैलेंस शीट बनानी होती है, फिर उसके साथ साथ एक नोट्स टू अकाउंट बनाना होता है। तो सबसे पहले नोट्स टू अकाउंट भी बता देती हूँ कि कैसे बनता है। बहुत आसान सा है नोट्स टू अकाउंट बनाना, ठीक है। यहाँ पर आपका आ जाता है note number, particulars and amount, जो कि होगा रुपीस में, राइट। और हम यहाँ क्या लिखते हैं, नोट्स टू अकाउंट। एक बैलेंस शीट बनानी है और एक ये, यानी कि आपको दो चीजें बनानी है। बैलेंस शीट दोनों ही केस में सेम बनेगी, बैलेंस शीट दोनों ही केस में सेम बनेगी। क्या दिखाएँगे बैलेंस शीट में, बैलेंस शीट आएगी, जिस कंपनी का नाम होगा आप कंपनी का नाम डालोगे, balance sheet as on date डाल दोगे, उसके बाद पर्टिकुलर, नोट नंबर और रुपीस, ये हमारा बैलेंस शीट का गाइस फॉर्मेट होता है। पर्टिकुलर्स में हम किस हेड में है guys, equity and liability head में। आपको पता है न्यू बैलेंस शीट के हिसाब से हमारा इक्विटी एंड लाइबिलिटी हेड बनता है। उसके अंदर क्या आता है, नॉन करंट लाइबिलिटी, और नॉन करंट लाइबिलिटी के अंदर हमें लिखना है लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, ठीक है। लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स के आगे हमने डालना है वन, क्योंकि हम जो भी लोन ले रहे हैं वो लंबे समय के लिए ले रहे हैं, ठीक है। और लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स किस हेड में आते हैं, नॉन करंट लाइबिलिटी में। हमने लिख दिया कितने का लोन है गाइस, पंद्रह लाख का, पंद्रह लाख आपको लिख देना है लोन का अमाउंट। सिंपल, चाहे ये केस हो चाहे ये केस हो, बैलेंस शीट सेम होगी। तो आप लिख सकते हो। अब यहाँ पे अगर दस लाख का लोन होता हम दस लिखते, बीस का होता बीस लिखते। हमें सीखना क्या है, हमें ये बैलेंस शीट याद होनी चाहिए कि उसे लिखा कैसे जाता है, प्रेजेंट कैसे किया जाता है, क्योंकि प्रेजेंटेशन के ही मार्क्स है यहाँ पे, कोई कैलकुलेशन नहीं है। उसके बाद आपको नोट्स टू अकाउंट बनाना है। नोट्स टू अकाउंट में आप नोट नंबर वन डालोगे, ठीक है, आप लिखोगे लॉन्ग टर्म बोरिंग्स हेडिंग, ठीक है। अब लॉन्ग टर्म बोरिंग्स लिखने के बाद हम लिखेंगे लोन फ्रॉम बैंक। अगर लोन फ्रॉम एसबीआई होता, लोन फ्रॉम कैनरा होता, लोन फ्रॉम एचडीएफसी होता तो हम वो मेंशन करते हैं। अभी कोई कंपनी, आ, कोई बैंक का नाम नहीं है, हमने लिख दिया लोन फ्रॉम बैंक, कितने का आएगा इस 15 लाख का, ये कर देना है, ठीक है। ये करने के बाद सिर्फ एक लाइन, मतलब यहाँ तक दोनों ही केसेस सेम रहते हैं, यानी कि ये भी सेम रहेगा। आपका जो चेंज आएगा वो क्या आएगा गाइज, अगर हमारा पहला केस है व्हेन जनरल एंट्री पास नहीं होती, तब हमें सिर्फ नरेशन में यहाँ पे मेंशन करना होता है। क्या मेंशन करना होता है, सिक्योर्ड, यानी कि ये जो लोन है इज सिक्योर्ड बाय इशूड, कितने डिबेंचर है गाइस जो हमने इशू करे, 20,000, ठीक है, थोड़ा सा बड़ा करती हूँ इसको, 10% debenture of rupees 100 each, यानी कि आप सिंपली एक अमाउंट, एक नरेशन लिख देते हो उस लोन के नीचे, क्या लिखते हो जो आपको लिखा हुआ है कि ये लोन जो है सिक्योर्ड है, किस चीज़ से सिक्योर्ड है, by issued 20,000 10% debenture of rupees 100 each, यानी कि पहले केस में सिर्फ यही आएगा या और कुछ नहीं आएगा, ठीक है। आपको सिर्फ एक नरेशन लिखनी है, और नरेशन क्या लिखनी है, secured by issue 20,000 10% debenture of rupees 100 each, ठीक है, और ब्रैकेट में डाल देना एज अ collateral security. ये हो गया आपका गाइस पहला केस। कौन सा केस, पहला केस, यानी कि पहला केस में आपको सिर्फ यही चीज दिखानी होती है, ठीक है। अब आप चाहे तो यहाँ पर क्वेश्चन को खत्म कर सकते हो, पहला केस खत्म हो चुका है। अब अगर हम दूसरे केस में आते हैं तो दूसरे केस में आपने एंट्री पास कर दी, आसान सी थी, आपने सेम यही चीज़ बनानी है, आपने नोट्स टू अकाउंट भी सेम ऐसे बनाना है, बट उसमें नरेशन नहीं आती। उसमें क्या है, नरेशन नहीं आती। उसमें क्या आता है गाइस, उसमें हमें इस चीज़ को प्रॉपर दिखाना होता है। कैसे, जैसे हमने 20,000 10% debenture of rupees 100 दिखा दिए, कितने के बन जाएंगे गाइस, 20 लाख के अंदर दिखाना है ये अमाउंट, और यही अमाउंट लेस कर देना है हमें किस नाम से, डिबेंचर सस्पेंस नाम से। 20 लाख रुपए लेस कर देंगे, बाहर इसका नील आ जाएगा और टोटलिंग हो जाएगी 15 लाख। यानी कि सेकंड केस में जो हमने ये एंट्री पास करी थी इसी को हम ऐसे दिखाते हैं, हम अपने डिबेंचर दिखाते हैं और उसको लेस करते हुए दिखा देते हैं डिबेंचर सस्पेंस। सिंपल, नथिंग, इसमें कुछ एक्स्ट्रा, इसमें तिगड़मबाजी नहीं है, कुछ नहीं है, बस ये दिखाया और क्वेश्चन खत्म। यानी कि 3 मार्क्स हमें सिर्फ ये बनाने के और ये बनाने के मिल रहे हैं। और अगर कोई बोले कि दोनों मेथड आपको आते हैं तो आते हैं, पहली चीज़ तो सेम ही है, हमें पता। अगर हमारा दूसरी चीज़ आएगी, मतलब लाइक अगर नोट्स टू अकाउंट बनाना है तो उसमें सिर्फ चेंज आता है, क्योंकि जब हम एंट्री नहीं पास करते तो सिर्फ नरेशन लिखते हैं। अगर हम एंट्री पास करते हैं तो प्रेजेंटेशन ये होती है, यानी कि हम उसको दिखाते हैं डिबेंचर को और less debenture suspense account, simple. और इस तरीके से आपका टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। अब अपनी बुक उठाना और जल्दी से कोई एक एग्जाम्पल ट्राई करना, एंड आई होप सो कि आप समझ जाओगे। अगर फिर भी कोई दिक्कत होती है इस टॉपिक में तो आपको पता है कि इंस्टाग्राम पर आप मुझे मैसेज कर सकते हो, आईडी है Tabitamassey. Thank you guys.